सभी दोस्तों नमस्कार, कैसे हो आप? Chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे, जो भी आपका अपना कार्य बेहतरीन करे होंगे। तो दोस्तों हरियाणा सिटी संबंधित एक मैन खबर आपके बीच शेयर करें। थोड़ा तबीयत डाउन थी, लेकिन इस खबर को आपके बीच शेयर करना बहुत ही ज़रूरी लगा, तो इस खबर को आप अवश्य देख लीजिए, क्योंकि हरियाणा Cet exam 2022 है। क्या Cet exam खत्म हो जाएगा? पुराने तरीके से एग्जाम लिए जाएंगे, जैसा पहले एग्जाम होते थे वैसे एग्जाम आगे होंगे क्या? एक बड़ी अपडेट आई दोस्तों, इसी अपडेट पर बात करेंगे, मैन मैन पॉइंटों पे बात करेंगे, कोई ज़्यादा बात नहीं करने वाले, क्योंकि NTA के पास तो समय ही नहीं है भाई आपकी परीक्षा आयोजित करवा ले। तो HSSC के हाथों में फिर से कमान आ गई। HSSC मना करा था कि हम परीक्षा नहीं ले करवाएंगे, ये परीक्षा नहीं करवाएंगे, लेकिन HSSC फिर से कमान ले रहा है कि हम Cet exam को आयोजित करवा सकते हैं, NTA इस परीक्षा को आयोजित नहीं करवाएगा। जैसे कि खबर आ रही थी कि NTA और हरियाणा गवर्नमेंट है इस परीक्षा को आयोजित करवाएगी, लेकिन NTA के पास कोई टाइम नहीं है। NTA पूरे देश की परीक्षा आयोजित करवाती है, तो उसके पास तो समय ही नहीं। और NTA दोस्तों पूरे देश की परीक्षा आयोजित करवाती है, तो वो अपनी साइट पे कोई भी परीक्षा लेती है तो उससे संबंधित डाटा अपलोड करती है। तो HSSC से संबंधित कोई भी डाटा उन्होंने अभी तक अपलोड नहीं किया, तो ऐसा लगता नहीं कि आपका Cet exam है जो NTA ले। तो माननीय चेयरमैन साहब कह रहे हैं कि हम NTA के भरोसे बैठ के बच्चों को कितना वो करेंगे, ठीक है ना। और इनका कहना दोस्तों कहाँ तक ठीक है, क्या ये जो Cet exam है ये इलेक्शन तक जाएगा? अभी तक जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं दोस्तों इलेक्शन के आसपास ही उनके रिजल्ट या दोस्तों जो एग्ज़ाम है वो लिए जाते हैं, आप हरियाणा में देखते हैं। लेकिन नवंबर से पहले एग्ज़ाम होने की लगता है कोई संभावना नहीं है दोस्तों। वैसे नवंबर की इन्होंने डेट दी है, आगे क्या खबर आती है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जब मेन पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, जो हरियाणा चेयरमैन साहब की ओर से कहा गया कि 12 लाख आवेदकों की अगर हम परीक्षा करवा सकते हैं तो हमारे पास अनुभव है, हम NTA भरोसे क्यों रहे, हम इस परीक्षा को आयोजित करवा सकते हैं। और जो हरियाणा विधानसभा का सत्र शुरू होगा दोस्तों, उसमें ये मुद्दा उठ सकता है। तो ये जो बार बार Cet exam लटक रहा है, इससे बच्चे भी एवरेज हो रहे हैं, क्योंकि लगभग देखा जाए तो ढाई साल से इस परीक्षा को आयोजित नहीं करवाया जा रहा, तो बच्चे परेशान हैं Cet exam कैसे होगा। तो आयोग ने कहा है कि हमारे पास अनुभव है और हम चौवन हज़ार जो सी वैकेंसी है दोस्तों सीईटी बेस पे न होकर वैसे जैसे कि पहले एग्ज़ाम होता था तो वैसे ये परीक्षा करवा सकते हैं। अब इन्हें ऐसा ऐसा होने लगा कि वैसे परीक्षा हो जानी थी, ठीक है ना, क्योंकि दोस्तों बात यह है कि बयासी हज़ार युवा सरकारी नौकरी में पहले की तरह एग्ज़ाम दे के जॉब कर रहे हैं, तो क्या जो कैनाल पटवारी ग्राम सचिव के जो इन्होंने फॉर्म रद्द किए, क्या उनके एग्ज़ाम नहीं लिए जा सकते थे? लिए जा सकते थे, लेकिन सरकार की मंशा नहीं थी। सरकार की मंशा थी इस एग्ज़ाम को लंबा खींचना। और अब भी ऐसा लग रहा है कि एक नया पैतरा फेंका गया है कि ऐसे बच्चों के बीच खबर परोसो कि हम इस परीक्षा को आयोजित करवाएंगे। तो कब ये परीक्षा आयोजित करवाएंगे ये देखिए। तो दोस्तों अभी लग नहीं रहा, क्योंकि इन्होंने कैनाल पटवारी, नहरी पटवारी और ग्राम सचिव के पद थे दोस्तों जो उन्होंने ये फॉर्म रद्द किए, और अब इनको लग रहा है कि ये परीक्षा आयोजित हो सकती थी। अरे आयोजित क्यों नहीं करवाई भाई? अगर आयोजित हो सकती थी तो आयोजित करवानी थी। तो ये एक नया पैतरा फेंका गया है। दोस्तों कोई भी अपडेट आती है आपके बीच शेयर करते हैं, तो आप अपने सभ्य राय कमेंट के जरिए दे सकते हैं। अगर आपको वीडियो में कुछ भी कमी दिखती है तो कमेंट सेक्शन में हम बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।